नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. तो देखिए, आपको बता देता हूं बड़ी खबर एक जो हमारे पास आई है। देखिए, अलवर जिले के गांव फौलादपुर निवासी एक व्यक्ति जिसकी उम्र लगभग तेईस साल थी, शाहजहांपुर में कोचिंग सेंटर पर जाता था। पाँच जुलाई को वह घर से कोचिंग जाने की बात कहकर निकला था, लेकिन उसके बाद वापस नहीं लौटा। परिजनों ने राजस्थान में उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई। राजस्थान पुलिस ने जांच की तो जैकी की लोकेशन रेवाड़ी में मिली। लोकेशन ट्रेस करते हुए पुलिस रेवाड़ी पहुंची तो व्यक्ति वहां नहीं मिला। बताया जा रहा है कि पुलिस ने व्यक्ति की कॉल डिटेल निकाली तो पता चला कि उसके मोबाइल से नैनसुखपुरा में किसी के मोबाइल पर बात हुई है। पुलिस जिसके मोबाइल पर बात हुई उसे पूछताछ करने भी पहुंची थी, लेकिन तब भी व्यक्ति का कुछ पता नहीं चल पाया। शनिवार को गांव नैनसुखपुरा के जोड़ में लोगों ने युवक की लाश तैरती दिखी। ग्रामीणों ने लाश को देखकर फौरन jatusana थाना पुलिस को सूचित किया। मृतक की पहचान हो गई है। पुलिस ने व्यक्ति के परिजनों को सूचना भी दे दी। जोहड़ से शव को निकालकर शव पोस्टमार्टम के नागरिक अस्पताल भेज दिया गया। इसके बाद परिजन भी अस्पताल पहुंचे, लेकिन अभी तक ये साफ नहीं हो पाया कि व्यक्ति की मौत किस कारणों से हुई है। व्यक्ति के भाई जो है उन्होंने बताया कि उनका भाई पाँच जुलाई को घर से कोचिंग सेंटर पर जाने की बात कहकर निकला था। वह रोजाना शाहजहांपुर में कोचिंग करने जाता था। हमें उसके बारे में कोई सूचना नहीं मिली। अब उसकी डेड बॉडी रेवाड़ी में ये जोड़ में मिली है और आपको बता दूं, पुलिस ही बता सकती है कि आखिर कैसे उसकी मौत हुई। देखिए कैसे उसकी मौत हुई, किस भाई देखिए खुद करी या फिर किसी ने करी, इस बारे में अभी से पुलिस ही बिल्कुल सही बात है, पुलिस ही बता सकती है कि कैसे उसकी मौत हुई और पूरा मतलब जांच वगैरह होगी तभी पता चलेगा। लेकिन बड़ी बात यही है कि जोड़ में शव मिला है और उस व्यक्ति की पहचान हो गई है। ये जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। रेवाड़ी की जितनी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसी के साथ धन्यवाद, शाम को फिर मिलते हैं।